Hi guys, welcome back to my channel. My name is Shruti and welcome to Shruti Makeover. So आज की 50 डेज ब्यूटिशियन कोर्स में मैं आप लोगों के लाई हूँ Hand polishing की वीडियो। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था बैक पॉलिशिंग हम कैसे करते हैं या फिर बैक मसाज हम किस तरह से करते हैं, तो आज की वीडियो होने वाली Hand polishing. दोनों का प्रोसेस सेम होता है, बस कुछ स्टेप मैंने इसमें ना अलग किए ताकि आपको कुछ न्यू सीखने को मिले। सो, अगर आप इंटरेस्टेड या फिर जानना चाहते हैं किस तरह से हम हैंड का पॉलिशिंग करते हैं, मैंने जिन पे आपको बताया मेरी ब्राइडल है, उनका प्री ब्राइडल पैकेज था। सो, बहुत अच्छा रिजल्ट भी आया था। आपको बिफोर एंड आफ्टर में ह्यूज डिफरेंस लगेगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड है या फिर जानना चाहते हैं किस तरह से हम Hand polishing करते हैं या फिर Hand मसाज करते हैं, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे, मेरी अदर ब्यूटिशियन कोर्स के वीडियो को आप चेक कर सकती है। फिफ्टी डेज ब्यूटिशियन कोर्स की ऑलमोस्ट मैंने आपसे थर्टीन या फिर फोर्टीन वीडियो शेयर कर दी है। आपको मेरे चैनल पे तरह तरह के वीडियो मिल जाएंगे, bridal makeup, bridal series, makeup video, hair style के वीडियोज, ब्यूटिशियन कोर्स की वीडियो, तो जरूर चेक कीजिएगा। एंड नए आए हो तो सब्सक्राइब कर सकती है आप मेरे चैनल को इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। सो चलिए हम डायरेक्टली।
गाइज यहाँ पे मैं सारे प्रोसेस लिख देती हूँ, आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले हमें करना है क्लेंजिंग, नेक्स्ट हमें करना है ब्लीच, नेक्स्ट हमें करना है वैक्सिंग, नेक्स्ट करना है हमें scrub, next massage cream, next massage gel and last pack. So मैं आप लोग को आज ब्लीच के साथ बता रही हूँ, मैंने बैक मसाज में आप लोग को डी टेन के साथ बताया था। तो आप क्लींजिंग करने से पहले ही ब्लीच को निकालो। आप कोई सा भी ब्लीच यूज़ कर सकते हो, मैं नेचर्स की गोल्ड ब्लीच यूज़ कर रही हूँ। तो आप अगर नहीं जानते हो ब्लीच कैसे किया जाता है या फिर रेशियो क्या होता है एक्टिवेटर का एंड क्रीम का, तो मेरी ब्यूटिशियन कोर्स की थर्ड या फोर्थ वीडियो को चेक कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, डिटेल वीडियो ऑलरेडी है मेरे चैनल पे। नेक्स्ट बारी आती है पॉलिशिंग किट। मैं यूज़ करूँ कैरा शाइन की skin polishing kit. So guys, बहुत लोग मुझसे कमेंट पूछ रहे थे प्रीवियस वीडियो में कि मैम आपने ये वाला किट कहाँ से लिया, तो मैंने ऑफलाइन पटना से परचेज़ किया था, चूड़ी मार्केट। आप अगर पटना के होगे तो आपको आराम से मिल जाएगा। सबसे पहले मैंने स्टेप लिया क्लींजर, इसमें हमें टोटल फाइव स्टेप दिए हुए होते हैं। सो, सबसे पहले आपको क्लींजर ले लेना है एंड इस तरह से क्लीन करना है, क्योंकि हम गंदे हाथों में ब्लीच नहीं लगा सकते या फिर वैक्स नहीं कर सकते हैं। सो, बहुत ही अच्छे से आपको क्लींजिंग करना है एटलीस्ट दो से तीन मिनट्स के लिए। सो, क्लींजिंग करने के बाद आपको उसको क्लीन करना है टिश्यू की मदद से। एंड बहुत लोग मुझसे पूछेंगे मैम आपने ब्लीच को पहले क्यों बना के रखा, तो ब्लीच ना कम से कम आप फाइव मिनट्स पहले या फोर मिनट्स पहले बना के रख लो। इससे क्या होता है, ब्लीच थोड़ा फूल जाता है तो इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। अब हम इस तरह से ब्लीच को अप्लाई करें, हमें हेयर के अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई करना होता है। एंड गाइस एक बात का हमेशा ध्यान रखोगे आप, वैक्स के बाद आपको ब्लीच नहीं करना है, वैक्स से पहले करना है, अदरवाइज़ बहुत ज़्यादा रैशेज आपको हो सकते हैं, बहुत लोगों को सूट नहीं करता है। एंड अगर आप सेंसिटिव स्किन वाले हैं तो आप ना डी टेन लगा लेना ब्लीच के बदले। मैंने प्रीवियस वीडियो में बैक मसाज में डी टेन के साथ बताया था, तो इस वजह से मैंने सोचा कंटेंट सेम हो जाएगा तो थोड़ा डिफरेंट मैंने कर दिया।
ऑलमोस्ट आपको 15 मिनट्स तक रखना है ब्लीच को, इसके बाद आप इसको रिमूव कर दोगे। तो 10 मिनट्स जैसे ही होते हैं सर्कुलर मोशन में हल्का मिक्स कर दीजिएगा ब्लीच को। इससे क्या होता है, हर एक जगह अच्छे से ब्लीच वर्क करता है। नेक्स्ट 15 मिनट्स के बाद आपको टिश्यू की मदद से ब्लीच को क्लीन कर लेना है इस तरह से। सो, ब्लीच को अच्छे से क्लीन करने के बाद आपको थोड़ा सा ड्राई कर लेना है, पैड ड्राई। नेक्स्ट आपको करना है वैक्सिंग। तो मैं यहाँ पे एक्टिवेटेड चारकोल वैक्स यूज़ कर रही हूँ, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो। सो, इस तरह से आपको वैक्स हीटर में वैक्स को निकालना है एंड आपको वैक्सिंग करना है। ऑलमोस्ट मेरे चैनल पे वैक्सिंग की वीडियो, ब्लीच की वीडियो जा चुकी है, बहुत सारी वीडियो, तो आप चेक कर लीजिएगा, मैंने डिटेल में नहीं बताया। वैक्स करने से पहले आप स्ट्रिप को निकाल लेना, टेलकॉम पाउडर अप्लाई कर देना। नेक्स्ट इस तरह से आपको क्रीम को अप्लाई करना है स्पेचुला या फिर बटर नाइफ की मदद से। इस तरह से हेयर के डायरेक्शन में क्रीम को अप्लाई करना है एंड खींचना अपोजिट डायरेक्शन में। एंड एक बात का हमेशा आप ध्यान रखोगे, अगर आप बिगनर्स हैं, मैं आपको एक गाइड देना चाहती हूँ। आप फेस पे ना कभी भी ब्लीच के तुरंत बाद वैक्स नहीं करना। बॉडी पे कर सकते हो क्योंकि बॉडी इतनी सेंसिटिव नहीं होती है, बट हमारा फेस बहुत सेंसिटिव होता है। सो, फेस पे एटलीस्ट आपको 24 आवर्स का गैप देना है। बॉडी पे आप उस दिन कर सकते हो, जैसे मैंने भी अपने क्लाइंट के उसी दिन के 5 मिनट्स का आप गैप ले लेना एंड थोड़ा सा ड्राई कर देना, तभी आप वैक्स को अप्लाई करना। बहुत ही आराम से हो जाते हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है। सो, आराम से अच्छे से वैक्सिंग कर लेना। आप मेरी ब्यूटिशियन कोर्स की वीडियो को जरूर चेक कर लीजिएगा क्योंकि 14 वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे जा चुकी है 50 डेज ब्यूटिशियन कोर्स की। तो आप ना फर्स्ट सेकेंड सारे वीडियो को चेक कर लीजिएगा, मैंने वैक्स भी उसमें डिटेल में बताया है। सो आप देख सकते हो बहुत अच्छे से वैक्सिंग हो रहा है। वैक्स जब भी अपने क्लाइंट को करते हो तो बहुत ज़्यादा गर्म आपको नहीं देना, अदरवाइज़ क्या होते हैं बहुत लोग को ना ब्लैक स्पॉट हो जाता है। तो ये सब बात का भी आपको ध्यान रखना है। सो ऑलमोस्ट हमारा वैक्स कंप्लीट होने पे है। आपको हर एक पोर्शन में अच्छे से वैक्स करना है ताकि कोई भी हेयर रहे नहीं, क्योंकि अगर हेयर रहेंगे एंड उसके ऊपर हम मसाज एंड स्क्रब करेंगे हमें अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। आप अपने पार्लर में Hand polishing ज़रूर रखो। सिंगल आप Hand polishing भी अपने क्लाइंट को दे सकते हो अगर किसी को बहुत ज़्यादा टैन है। नेक्स्ट जो स्टेप है स्क्रब, सेम मैं ले रही हूँ कैराशाइन की स्किन पॉलिशिंग किट में से। सो वैक्सिंग करने के बाद आपको डायरेक्टली स्क्रब करना है। स्क्रब हम कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए करेंगे। एक हाथ में हम तीन मिनट के लिए एंड दूसरे हाथ में हम तीन मिनट के लिए कर सकते हैं।
इस तरह से सर्कुलर मोशन में आपको करना है। आपको क्रिस क्रॉस वाले स्टेप करने, बैंगल्स वाले स्टेप करने, इस तरह से इस तरह से आपको सीजरिंग करना है। दो फिंगर में एक फिंगर को डाल के नीचे से आपको ऊपर की ओर जाना है। जो सारे स्टेप हम फेस पे करते हैं ना, वही सारे स्टेप हमें हैंड पे करने होती है। सर्कुलर मोशन में आपको करना है anti clockwise and clockwise and इस तरह से बटरफ्लाई वाले स्टेप्स को आपको इस तरह से हथेली के पास भी करना है। बहुत ज़्यादा यहाँ पे टैन रहते हैं बहुत सारे क्लाइंट को, तो बहुत ज़्यादा ही आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से Hand polishing अपने पार्लर में करते हो। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है या नहीं। तो अब आप सारे स्टेप्स को ध्यान से देखो किस तरह से स्क्रब यहाँ पे हो रहा है। गाइज आप चाहे तो स्टीम भी दे सकते हो स्क्रब के ऊपर, बट मैंने यहाँ पे नहीं दिए, मैंने स्किप कर दिया है, बट आप दे सकते हो। अगर बहुत लोगों को ना बहुत ज़्यादा टैन होती है तो आप ना स्टीम दे सकते हो, इससे ओपन पोर्स खुलते हैं। तो ऑलमोस्ट स्क्रब के बाद हमारा जो हैंड है बहुत ज़्यादा क्लीन नज़र आ रहा है, आप देख सकते हो। नेक्स्ट हमें टोनर अप्लाई करना है। मैं यहाँ पे गुड वाइब्स की Pomegranate Glow Toner यूज़ कर रही हूँ, one of the best toner है, मैं आपको हाईली रिकमेंड करती हूँ। नेक्स्ट हम करेंगे मसाज। मसाज आपको कम से कम ट्वेंटी मिनट्स करना है, एक हैंड में टेन मिनट्स एंड दूसरे हैंड में टेन मिनट्स। मसाज में आप वाटर का इस्तेमाल नहीं करोगे, आप लोगे टोनर। मैं गुड वाइब्स की टोनर ही यूज़ करती हूँ। आप Cucumber ट्राई कर सकते हो, टी ट्री ट्राई कर सकते हो, मलबरी ट्राई कर सकते हो, रोज़ ग्लो टोनर ट्राई कर सकते हो। गुड वाइब्स के टोनर बहुत अच्छे होते हैं, ट्रस्ट मी। मैं पार्लर में इसी टोनर का यूज़ करती हूँ। आप लोग मुझसे हमेशा पूछते हो ना मैम आप कौन सा टोनर यूज़ करते हो, तो मैं गुड वाइब्स के ही ट्राई करती हूँ। तो मसाज क्रीम में सारे स्टेप्स को आप ध्यान से देखो। इस तरह से नीचे से आपको ऊपर की ओर जाना है सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए। आपको इस तरह से क्रीस क्रॉस करते हुए मसाज करना है। दो फिंगर में एक फिंगर को डाल के सीजरिंग करना है, बैंगल्स वाले स्टेप्स करने हैं इस तरह से। एंड ड्राई हाथों से नहीं करना है, टोनर एंड मिनरल वाटर लेके करना है। आप ना प्लेन वाटर का यूज़ मत किया करो, पार्लर में मिनरल वाटर का यूज़ करो। इस तरह सर्कुलर मोशन में बहुत अच्छे से इस तरह से आपको प्रेशर देना है पांचों फिंगर पे, ताकि आपके क्लाइंट को रिलैक्स फील हो।
जिस तरह से मैंने आपको बैक मसाज में स्टेप्स दिखाए थे वही सारे आपको स्टेप्स करने हैं। मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया जब मैंने आप लोग को प्रीवियस वीडियो में बॉडी मसाज बताया था, या फिर आप बॉडी पॉलिशिंग बोल सकते हो। तो इस वीडियो में भी आप लोग को ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। सो, आप ध्यान से देखो सारे स्टेप को। इस तरह से आपको टैपिंग एंड पिंचिंग भी करना है। आपको स्टेप्स को नोट कर लेना है। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप डायरी रखा करो। मैं क्या करती थी, जब मैं पार्लर सीखती थी मैं अपने साथ डायरी रखती थी, ठीक है। एंड जो भी पॉइंट मैं भूल जाती थी, मुझे भूलने की आदत थी, मैं क्या करती थी नोट कर लेती थी। उससे क्या होता था, मुझे कन्फ्यूज़न नहीं होता था। एंड आप पहली बार आए होंगे ना तो प्लीज़ मेरी अदर वीडियो को चेक कीजिएगा, क्योंकि ना सेम कॉन्टेंट मैं नहीं दे सकती हूँ आप लोगों को। जैसे कि आज मैंने Hand polishing की वीडियो शेयर की तो मे बी बहुत लोगों का कमेंट आएगा कि मैम आप लेग का भी बता दो। तो लेग एंड हैंड में सेम ही होते हैं, कोई भी डिफरेंस नहीं होता है। तो सेम कंटेंट हो जाएंगे मैं अगर आपसे शेयर करूंगी एंड आप लोग बोर भी हो जाओगे। तो आप क्या करो, वीडियो को डाउनलोड करके रख लिया करो एंड तीन से चार बार देखो, आप आराम से सीख जाओगे। मैं चाहती हूँ कि घर बैठे आप लोग मेरी वीडियोज़ के थ्रू ऑनलाइन ब्यूटिशियन कोर्स सीखें, क्योंकि मैं जानती हूँ बहुत लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं पार्लर जाके सीखना। तो अगर आप में थोड़ा सा भी हुनर होगा नहीं, या फिर आप थोड़े से भी मतलब तेज़ हो गए तो आप वीडियो से सीख सकते हो। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है आज के ज़माने में यूट्यूब एंड सोशल मीडिया से बहुत लोग बहुत कुछ सीख रहे हैं। मेरी वीडियो से ही नहीं, आप अदर की वीडियो भी चेक कर सकते हो, आपको जो भी पसंद आते हैं। सो, कोई भी फोर्स नहीं है, बट अगर आपको मैं पसंद आती हूँ, मेरे कंटेंट पसंद आते हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि 90% लोग नॉट सब्सक्राइब ही मेरी वीडियोस देखते हैं। तो मुझे बुरा लगता है कि आप मेरी वीडियोस को देख तो रहे हो, पसंद भी कर रहे हो, बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। तो प्लीज़ कर दीजिएगा, नहीं किया है तो। सो, बातें करते करते आप देख सकते हो जितना मसाज क्रीम था अब्जॉर्ब हो चुका है। तो सही तरीका यही होता है, हमें अब्जॉर्ब करवा देना है। इसके बाद आप चाहे तो टिश्यू की मदद से क्लीन भी कर सकते हो। इसके बाद जो स्टेप आता है मसाज जेल। तो गाइज़ ये वाला ना आपको स्किन पॉलिशिंग किट ऑफलाइन ही लेना पड़ेगा, मैं ऑनलाइन लिंक नहीं दे सकती हूँ। इस तरह से आपको मसाज जेल को अप्लाई करना है। आपको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी है मसाज जेल की। मसाज जेल हम कम से कम फाइव मिनट्स के लिए करते हैं जब तक वो अब्जॉर्ब ना हो जाए। एंड इसको हम वाइप ऑफ भी नहीं करते एंड इसमें हम वाटर का या टोनर का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं, बस इसको तब तक करते हैं जब तक ये अब्जॉर्ब ना हो जाए। तो आप दे, देख सकते हो बहुत अच्छे से ये अब्जॉर्ब हो रहा है।
सो मसाज जेल के जस्ट ऊपर हम पैक को अप्लाई करेंगे। सो, पैक में आपको हल्का टोनर ऐड कर लेना है। मैं सेम टोनर को ऐड करूँगी गुड वाइब्स की। आप गुड वाइब्स की टोनर ज़रूर ट्राई करो, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, बहुत आपको पसंद आने वाला है। सो, पूरे हाथों में अच्छे से पैक को अप्लाई कर दीजिएगा एंड रहने दीजिएगा कम से कम फिफ्टीन मिनट्स के लिए। इसके बाद जब वो ड्राई हो जाता है तो टोनर इस तरह से स्प्रे कर दीजिएगा, इस तरह से हल्का मसाज दे दीजिएगा एंड then आप टिश्यू की मदद से क्लीन करना। एंड आप अपने क्लाइंट को बोल दोगे कि मैम आप एटलीस्ट 24 आवर्स तक सोप, डिटर्जेंट कुछ भी यूज़ ना करें, अदरवाइज़ उनको रैशेज हो सकते हैं। लास्ट में आप बॉडी लोशन अप्लाई करोगे। मैं यहाँ पे गुड वाइब्स की strawberry gel body lotion use कर रही हूँ। ये बहुत अच्छा बॉडी लोशन है, इसमें कोई भी पैराबेन, कोई भी मिनरल ऑयल नहीं है। आप Alps Goodness की भी ट्राई कर सकते हो, rose and squalane hydrating gel body lotion, ये भी बहुत अच्छा बॉडी लोशन है, ये अफोर्डेबल है, टू फिफ्टी का ही है। नेक्स्ट आप गुड वाइब्स की ग्रीन टी बॉडी लोशन भी ट्राई कर सकते हो। तो इन प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड अगर किसी को बॉडी लोशन नहीं लगाना है तो आप उनको एलोवेरा जेल भी लगा सकते हो। मैं यहाँ पे रेकमेंड कर रही हूँ आपको गुड वाइब्स की multipurpose aloe vera gel. And next मैं आपको रेकमेंड कर रही हूँ Vayam Ayurveda की एलोवेरा जेल। सो ये 99% प्योर एलोवेरा जेल है एंड बहुत ही अफोर्डेबल है, 175 ओनली इसकी प्राइस है। तो आप कोई सा भी ले सकते हो, मैं लिंक सारे प्रोडक्ट का दे दूँगी। तो इस तरह से मैंने बॉडी लोशन भी अप्लाई कर दिया था। पहले मैंने शायद एलोवेरा जेल अप्लाई किया था, then body lotion. And final complete result आप देख सकते हो। आई थिंक ये वीडियो आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल होगा। अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो please like, share, comment and channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसी तरह के वीडियो देखने के लिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.